Hello good morning everyone so कैसे हैं आप लोग सभी? मैं उम्मीद करता हूँ सभी अच्छे होंगे, मस्त होंगे और तंदुरुस्त होंगे। यस और नो? सो हम लोग अपना चैप्टर कर रहे थे sets, और sets में हम लेक्चर कर चुके थे चार अब तक, और ये हमारे पास लेक्चर नंबर पाँच हुआ है। और इस चैप्टर में हमने देखना है cardinal number of cardinalnumber of sets, जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। आपके पास जो भी क्वेश्चंस बनेंगे अच्छे अच्छे, वो इसी टॉपिक पर बनने वाले हैं, क्योंकि इसमें हम फॉर्मूलाज को बनाना सीखेंगे। और जनरल अच्छी बात क्या है कि फॉर्मूला से बेटर क्या है कि हम सारे के सारे क्वेश्चंस को वेन डायग्राम सोल्व करेंगे, ठीक है। तो आपको फॉर्मूलाज भी याद होने चाहिए और ये चीज़ें तो याद होनी ही होनी चाहिए। इसकी इंपॉर्टेंस हमारे पास जैसे क्लास ट्वेल्थ में जब हम करते हैं प्रोबेबिलिटी, तो प्रोबेबिलिटी में एज इट इज एक दो एक्सरसाइज इस इन्हीं फॉर्मूलाज पर बनकर आती है cardinalnumber of sets पर। तो प्लीज़ आप इस लेक्चर को अच्छे से देखिएगा ताकि कोई भी डाउट ना रहे और आपके क्लास ट्वेल्थ के जो कुछ चैप्टर्स जैसे प्रोबेबिलिटी है वो इजीली सोल्व हो जाएगा। अरे हाँ या ना? सो, आपके पास cardinalnumber of sets क्या कहते हैं? देखो हम प्लीज़ कोई भी बच्चा ऐसे मत करना कि डायरेक्ट फिफ्थ लेक्चर देख रहा हो, है ना। इससे पहले प्लीज़ आप लेक्चर नंबर वन टू थ्री फोर देखे हुए होने चाहिए, क्योंकि तभी आप इन चीज़ों को समझ पाओगे। यस और नो? तो चलते हैं हम अपने लेक्चर नंबर फाइव की तरफ। तो लेक्चर नंबर फाइव हमारे पास बोल रहे हैं कि अगर हमारे पास मैं कोई भी तीन सेट ले लेता हूँ ए बी सी, कोई भी तीन सेट ले लेता हूँ A B C are finite set, और एक मैं ले लेता हूँ यूनिवर्सल सेट। वैसे जानते हो कि जिस पर्टिकुलर सेट के सारे एलिमेंट्स हमारे पास इंक्लूड, जिन पर्टिकुलर sets के सारे एलिमेंट्स इंक्लूड हो जाएंगे उसको हम क्या बोलेंगे, यूनिवर्सल सेट। जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूं कि आपके पास एक सेट ए है, लेट से नीचे रख देता हूं थोड़ा सा। अगर आपके पास एक सेट ए है one two three, B set आपके पास है थ्री और फोर, और सी सेट आपके पास है फोर फाइव, चलो मैं थ्री भी ले लेता हूं और सिक्स। अगर आपके पास ये तीन sets हैं तो what is the universal set, you know वो सारे एलिमेंट्स इंक्लूड हो जाएंगे, जैसे कि वन हो गया, टू हो गया, थ्री हो गया, फोर हो गया, फाइव और सिक्स, ये सारे के सारे एलिमेंट्स यहां पर लिखे हुए हैं। This is your universal set, this is your universal set. तो आपके पास अब मैं इन डायग्राम्स के एलिम-, इन sets के एलिमेंट्स को वेन डायग्राम से रिप्रेजेंट करने की कोशिश, कोशिश करूंगा। तो कैसे करोगे आप देखो, अब एक बात सोचो, मैं अगर इसको अपने डायग्राम में रिप्रेजेंट करने की कोशिश करता भी हूं तो क्या बन जाएगा। सपोज करो मेरे पास तीन सेट है, चलो ठीक है मैं एक काम करता हूं दो ही एग्जाम्पल ले लेता हूं, मैं एग्जाम्पल के तौर पे दो ही सेट उठा लेता हूं ताकि इजी पड़े। तीन भी ले सकते हो समझने के लिए, पहले दो को समझो, तीसरे पे बाद में पहुंच जाएंगे। क्या कह रहा है, एक सेट हमारे पास वन टू थ्री है, तो हम क्या करेंगे उस पर्टिकुलर सेट के एलिमेंट्स को इसमें रिप्रेजेंट कर देंगे वन टू थ्री को। लेकिन बी सेट कौन सा है, थ्री एंड फोर। क्या मैं कह दूं जो थ्री एलिमेंट है जो थ्री एलिमेंट है दोनों में कॉमन आ रहा है, और थ्री एलिमेंट अगर दोनों में कॉमन आ रहा है तो थ्री एलिमेंट को लिखा जाएगा यहाँ पर, क्योंकि एक सेट ए में भी आ रहा है और बी में भी आ रहा है। ए सेट में और कौन कौन आ रहा है? वन टू थ्री, तो वन यहाँ लिख दिया, टू यहाँ लिख दिया, तो वन टू थ्री हो गया इस सेट के अंदर। और बी सेट में कौन हो गया? थ्री एंड फोर, तो थ्री एंड फोर हमारे पास कहाँ हो गया? यहाँ पर हो गया। और वैसे देखा जाए तो यूनिवर्सल सेट में कौन कौन है? वन से लेकर सिक्स तक है ना, तो वन टू थ्री फोर यहाँ पर आ गया, तो ऑटोमेटिकली ये फाइव और सिक्स इसके अकॉर्डिंग, इन दो सेट्स के अकॉर्डिंग हमारे पास क्या बन जाएगा? तो आपके पास ये जो सेट आ चुके हैं one two three four five six, तो फाइव और सिक्स वहां पर तो सी सेट अभी है नहीं, नहीं है ना हमारे पास, और अगर वहां पर सी सेट नहीं है तो फाइव और सिक्स एलिमेंट कहाँ जाएंगे? ए और बी सर्कल से बाहर। तो इस चीज को हम रिप्रेजेंट करेंगे इस तरीके से, और ये जो पूरा का पूरा रेक्टेंगल है, ये जो पूरा का पूरा रेक्टेंगल है, ये रिप्रेजेंट होगा हमारे पास यूनिवर्सल सेट। ठीक है, तो हमने इस तरीके से लिखा, बोले ठीक है, आपने इसको इस तरीके से लिख दिया, ठीक है। और अगर मैं अब एक फॉर्मूला जनरेट करना चाहूं, अगर अब मैं एक फॉर्मूला जनरेट करना चाहूं, बोला कौन सा, अगर मुझे निकालना हो number of elements of A union B का फॉर्मूला अगर जनरेट करना चाहूं, ठीक है, तो क्या होगा पता है? देखो मुझे चाहिए A union B, you know what, मुझे चाहिए ये सारे एलिमेंट्स, मतलब कि ए यूनियन बी मतलब ये सारा का सारा पार्ट हो गया आपके पास, ये सारा का सारा पार्ट हो गया। बोला कैसे करेंगे आप? बोला एक बात बताओ, अगर मैं सारे के सारे एलिमेंट्स ए को काउंट कर लेता हूं, इधर देखना प्लीज, इधर देखना, मुझे क्या करना है पता है, मुझे ए यूनियन बी का फॉर्मूला चाहिए। तो बोला ठीक है, कैसे करोगे? बोला पहले तो आप सारे के सारे एलिमेंट्स ए के काउंट कर लो, ये देखो मैंने डार्क कर दिया, तो बोला सारे के सारे एलिमेंट्स ए के काउंट कर लीजिए, प्लस आप सारे के सारे एलिमेंट्स बी वाले काउंट कर लीजिए, सारे के सारे एलिमेंट्स बी वाले काउंट कर लीजिए। लेकिन ये जो आपके पास दोनों में कॉमन रीजन आ रहा था, ये तो दो बार काउंट हो गया ना, ये दो बार काउंट हो गया, क्योंकि ए में काउंट कर रहे थे तब भी काउंट हो गया, और बी का बी का काउंट कर रहे थे तब भी काउंट हो गया। तो बोला एक बारी आप इन जो कॉमन वाला पार्ट है, कॉमन वाला पार्ट है माइनस कर दीजिए, तभी तो एक बार काउंट होगा, क्योंकि मुझे तो एक बार चाहिए ना। यहाँ पर दो बार काउंट हो गया है, इसको लिए और इसका लिया, दोनों बार काउंट हो गया, तो मुझे एक बारी क्या करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा। तो this is your formula for N A union B is equal to N A, N A plus N B minus intersection. तो बोला ठीक है, this is your first formula of cardinalnumber of sets. और believe me this formula is the most and most important, got it. तो दिस इज द फॉर्मूला, तो आप इसको नोट कर लीजिए एक बारी। वैसे आप चाहो तो देख सकते हो ना, हमें ए यूनियन बी चाहिए था, बोला ए यूनियन बी में कौन कौन से एलिमेंट आ रहे हैं, देखो ना, जो ए और बी में सारे एलिमेंट्स आ रहे हैं वो, जैसे कि वन टू थ्री फोर, आप चेक कर लो, सारे के सारे एलिमेंट्स वही आएंगे। बोला ए में कौन से एलिमेंट आ रहे हैं, वन टू थ्री, बी में कौन से एलिमेंट आ रहे हैं, थ्री फोर, और माइनस कर दीजिए कौन से, बोला ए इंटरसेक्शन बी, ए और बी में जो कॉमन आ रहा है, ए और बी में कॉमन कौन सा आ रहा है, थ्री। देखो ना ध्यान से, ध्यान से देखिएगा, ए में कौन से एलिमेंट्स आ रहे हैं, वन टू थ्री, बी में थ्री फोर, तो थ्री हमारे पास दो बार हो गया ना काउंट, ए में भी और बी में भी, तो हमें एक बार माइनस करना पड़ रहा है। तो वही कॉन्सेप्ट हमने लगाया और हमारे पास एक फॉर्मूला बनकर आ गया cardinalnumber ऑफ sets का फर्स्ट फॉर्मूला। आप वीडियो को पॉज करें और नोट डाउन करें, वीडियो को पॉज करें और नोट डाउन करें, ठीक है। तो आपके पास ये फॉर्मूला समझ में आया, N A union B is equal to N A plus N B minus N A intersection B. Yes yes, this is very crystal clear. अगर आप इस फॉर्मूला को थोड़ा सा मॉडिफाई करना चाहो, अगर आप इसको उधर ले जाओगे तब भी तो कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये minus N A intersection B है, ये उधर चला जाएगा तो क्या बन जाएगा, N A intersection B is equal to N A plus N B, और ये जो प्लस का पार्ट था वो इधर आ जाएगा और ये क्या बन जाएगा, N A union B. Oh yes, समझ में आ रहा है? अरे हाँ या ना, ठीक है। So please note it down, आप इस डायग्राम को नोट कर लीजिए, एग्जाम्पल को भी नोट कर लीजिए ताकि आपको हेल्प मिल जाए। अब हम चलते हैं आगे। तो ये आपके पास पहला पहला फॉर्मूला था। अगर आप वेन डायग्राम बनाना सीख गए तो बिलीव मी आपको कुछ भी दिक्कत नहीं आने वाली। जैसे कि, जैसे कि मैं आपके सामने एक एग्जाम्पल रखूं ये, और मैंने कहा, उसे मैं बता चुका हूं पहले, वैसे मैं पहले बता चुका हूं, ठीक है, और मैं ये कहना चाह रहा हूं, बस आपको चीजों को पता होना चाहिए कि किसको क्या बोलते हैं। इस दोनों तीनों, ये फर्स्ट पार्ट लेता हूं, ये सेकंड, ये थर्ड, इन तीनों पार्ट्स के कॉम्बिनेशन को बोलता हूं यूनियन, है ना। और अगर सिर्फ बीच वाला पार्ट लेता हूं तो इसको बोलता हूं इंटरसेक्शन। ये आप चीजें समझ चुके हो। बोला ठीक है, अगर मुझे सिर्फ इतना एरिया चाहिए होता, अगर सिर्फ मुझे इतना एरिया चाहिए होता तो मैं क्या करता? बोला आपको साफ-साफ दिख रहा है क्या? आप ए वाले सर्कल में से जो कॉमन वाला पार्ट है, जो कॉमन वाला पार्ट है वो हटा दीजिए। बिल्कुल सही बात है। बोला आपको क्या चाहिए? बोला एन ए में से बी को माइनस कर दो। देखो इसको रिप्रेजेंट करने के कितने तरीके हैं, N A minus B, N A minus कैसे? ए वाला पार्ट कौन सा है? देखो ए बच्चे, ए वाला पार्ट मेरे पास ही सर्कल है, और ए वाले पार्ट में से जितना भी बी का पोर्शन है वो सब हटा दो। ए वाले पार्ट में से बी का जितना पोर्शन सब हटा दो, वही तो बचेगा। और इसको मैं क्या लिख सकता हूं? इसको मैं क्या लिख सकता हूं? इसको मैं लिख सकता हूं कि एन ए जितने भी नंबर ऑफ एलिमेंट्स ए में थे उसमें से इस वाले पार्ट को माइनस कर दीजिए। और ये वाला पार्ट कौन सा पता है? ये वाला पार्ट है intersection. Oh yes, N A intersection B.
ये हमारे पास एक फॉर्मूला ये बनकर आ गया। और भी इसके लिखने के तरीके बहुत सारे हैं, अगर आप समझ, समझदार हैं, क्योंकि ये पूरा का पूरा पार्ट कौन सा होता है, यूनियन वाला। और अगर ए यूनियन बी में से मैं एन बी को माइनस कर दूं तब भी तो मेरे पास निकल कर आएगा ना। यस, अगर मेरे पास एन ए यूनियन बी में से, अगर एन ए यूनियन बी में से बी वाले सर्कल को हटा दूं, बी वाले सर्कल को हटा दूं, तब भी तो वही बचेगा। यस, तो आपको रिप्रेजेंट करने का तरीका आना चाहिए कि कैसे क्या लिखना है। अगर आप डायग्राम समझ गए एक बारी, believe me this chapter is the easiest chapter. That's the reason कि इस चैप्टर में से बहुत कम क्वेश्चन बनते हैं आपके जेईई मेंस में, बहुत कम, है ना, रेयरली बनता है। That's the reason, क्योंकि पता है ये क्वेश्चन हर कोई बच्चा कर लेगा, हर कोई बच्चा कर लेगा, ठीक है। तो आपके पास ये फॉर्मूला बन गया, प्लीज नोट इट डाउन। ऐसे ही हमारे पास चलो एक फॉर्मूला और ट्राई कर लेता हूँ, उसके बाद कुछ क्वेश्चंस करेंगे हम। सपोज करो मेरे पास अब ये डायग्राम बना हुआ है उल्टा, अगर मेरे पास डायग्राम कुछ ऐसा है, यूं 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 यूं, कैसे कैसे, यूं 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 यूं। अब बताना जरा, अगर मेरे पास बोल देता हूं ये ए है ये बी है, तो इसको मैं कैसे ले सकता हूं? क्या मैं कह दूं कि ये तो इसका उल्टा दिख रहा है, ये बी वाले सर्कल में से ए वाले सर्कल को हटा दिया, वही तो बचा। यस, और ये बचा तो क्या बचा? ये बचा मेरे पास एन बी माइनस ए। देखो बी वाले सर्कल में से ए को माइनस करना है, उल्टा मत कर देना, A minus B, A minus B ऊपर वाला बन जाएगा। बी वाले सर्कल में से ए को माइनस कर दो, बोला ठीक है। अच्छा और क्या तरीके हैं, उधर देखो कि बी वाले सर्कल में से इस वाले पार्ट को हटा दीजिए, कॉमन वाले पार्ट को, तब भी तो बनेगा। बी वाला सर्कल भैया ये वाला है, बी वाला सर्कल ये वाला है, तो बोला N B minus N A intersection B, B वाले सर्कल में से कॉमन वाला पार्ट हटा दीजिए। बोला और क्या कर सकते हो? बोला और कर सकते हो आप कि एन ए यूनियन बी में से इस पूरे के पूरे पार्ट में से ए को हटा दीजिए, ये पूरा ये हटा दीजिए, तब भी तो ये बचेगा। करेक्ट बात ना, कि एन ए यूनियन बी में से एन ए को हटा दीजिए, तो आपके पास कभी भी कुछ भी लिखा आ सकता है, जनरली तौर पे ये लिखा आएगा, और आपको यहां से इसमें कन्वर्ट करना आपको आना चाहिए। और अगर आप ये कन्वर्ट करना सीख गए, बिलीव में ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं बचेगा जो आप सिंप्लीफाई ना कर पाए। हाँ बिल्कुल सही बात, तो आपको ये चीजें आनी चाहिए। तो प्लीज वीडियो को पॉज करें और नोट डाउन करें अच्छे से, तब तक हम एक क्वेश्चन करते हैं, ठीक है।
लिखिएगा फटाफट क्वेश्चन, इसको नोट कीजिएगा फटाफट फटाफट। अरे समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है, हल्का आ रहा है या पूरा आ रहा है, है ना? हो गया नोट, हो गया है ना? मैं आगे से हट भी गया हूं देखो। तो अब आपके पास कुछ भी चीजें बने, और यकीन मानिए प्रोबेबिलिटी कि दो एक्स, दो एक्सरसाइज इसी के ऊपर बेस्ड है। हाँ, आप कह रहे हो सर प्रोबेबिलिटी इतनी आसान है क्या? हाँ, इतनी ही आसान है, इतनी ही आसान है जितना आसान आप सोच रहे हैं। बस बच्चे नंबर नहीं ला पाते, पता नहीं क्यों। <laughs> चलो एक क्वेश्चन करते हैं, है ना। क्वेश्चन क्या कह रहा है, मैं क्वेश्चन डायरेक्टली लिख दे रहा हूँ, मैं क्वेश्चन डायरेक्टली लिख दे रहा हूँ। एक सिंपल क्वेश्चन करते हैं। हमारे पास एक ग्रुप है ऑफ 65 पीपल, हमारे पास एक ग्रुप में 65 पीपल है, और मैं कह रहा हूँ कि उसमें से ना क्रिकेट को जो लाइक करते हैं, क्रिकेट को वो 40 लाइक करते हैं, और both cricket and tennis, cricket and tennis को लाइक करने वाले 10 बच्चे हैं। The number of person liking tennis only, तो आप मुझे बता दीजिए जो टेनिस ओनली को क्रिकेट करे but not and not cricket. पहले तो बात को समझो, कुछ ऐसा क्वेश्चन है, मतलब कि आपकी क्लास में, सपोज मैं आपकी क्लास की बात कर रहा हूँ, ठीक है, आपकी क्लास में 65 स्टूडेंट्स हैं और उन 65 स्टूडेंट्स में से 40 बच्चे वो हैं जो क्रिकेट पसंद कर रहे हैं। अब मेरी बात ध्यान सुनो, देखो दो बातें होती है, सिर्फ एक अगर लिखा होता ओनली क्रिकेट तो आप सबसे पहले दो से दो चीजें दिख रही है ना आपको, एक क्रिकेट दिख रहा है, एक टेनिस दिख रहा है, तो बोला आपको अगर दो चीजें दिख रही है ना तो पहले तो आप दो सर्कल बना दीजिए sets के अकॉर्डिंग, जैसे कि एक ये बन गया और एक को मैं मान लूंगा क्रिकेट और एक को मैं मान लूंगा टेनिस, तो ये क्रिकेट ये टेनिस, ये पूरी क्लास हो गई है ना, जो रेक्टेंगल डब्बा है ये पूरी क्लास को रिप्रेजेंट कर रहा है भाई। बोला ठीक है, बोला क्रिकेट को लाइक करने वाले 40 बच्चे हैं, तो क्रिकेट को 40 कर दो, क्रिकेट वाला सर्कल ये वाला है। अब मेरा क्वेश्चन ये है कि ये पूरा का पूरा सर्कल वाला आएगा 40 या फिर ये सिर्फ पार्ट आएगा? भाई अगर लिखा होता ना ओनली क्रिकेट तो मैं इस वाले पोर्शन की बात करता, अगर लिखा होता ओनली क्रिकेट तो सिर्फ क्रिकेट पसंद कर रहे तो मैं बोलता कि ये वाला पोर्शन है क्योंकि यहां पर टेनिस वाला बंदा कोई आ ही नहीं रहा। लेकिन उसने ओनली नहीं बोला, उसने ओनली नहीं बोला यूं कि हमारे पास क्रिकेट वाला पोर्शन पूरा हो जाएगा ना। अब क्रिकेट सब ये सारे बच्चे क्रिकेट पसंद कर रहे हैं, ये सारे बच्चे क्रिकेट पसंद कर रहे हैं, यस ये सारे बच्चे क्रिकेट पसंद कर रहे हैं, टेनिस वाला भी हो सकता है। बोला ठीक है, तो ये टोटल 40 है, बट मुझे 40 बाद में दिखेंगे हम इसको। बोला cricket and tennis 10, yes that is the important, ये हमारे पास इंपॉर्टेंट डाटा है। बोला 10 बच्चे वो हैं जो क्रिकेट को भी और टेनिस को भी पसंद कर रहे हैं। पता है किसकी बात कर रहा है वो?
समझ, समझ गए होंगे जो दोनों को पसंद कर रहे हैं भाई, जो ऑब्वियस सी बात है, कॉमन वाला पार्ट, कॉमन वाला पार्ट, ये, ये पोर्शन है जो क्रिकेट भी पसंद कर, क्योंकि ये क्रिकेट वाले सर्कल में भी आ रहा है, टेनिस वाले सर्कल में भी आ रहा है। That's the reason कि यहाँ पे 10 बच्चे ऐसे हैं जो क्रिकेट को भी टेनिस को पसंद कर रहे हैं। अब बताओ, क्रिकेट को पसंद कर रहे थे 40, लेकिन 40 में से 10 बच्चे तो वो हैं, 40 में से 10 बच्चे तो वो हैं जो कि टेनिस को पसंद कर रहे हैं। जैसे आपकी क्लास में सब बच्चा है रोहन, वो क्रिकेट भी पसंद कर रहा है, टेनिस भी पसंद कर रहा है। मैं कह रहा हूँ टोटल 40 बच्चे थे, 40 में वो भी इंक्लूड था, लेकिन 40 में से एक रोहन है वो टेनिस को पसंद कर रहा है ना वो, तो बाकी बचे 39, वो हमारे पास क्रिकेट को पसंद करेंगे बाकी के। तो हमारे पास 10 इधर हो गए, तो बाकी कितने बचेंगे यहाँ पे 30। अब मैं कह सकता हूँ यस कि टोटल क्रिकेट में मेरे पास 40 बंदे हो गए हैं, समझ पा रहे हो। टेनिस ओनली not cricket, भाई टोटल बचे थे पै-, 65, टोटल बचे थे 65। अब ये हर, ये कंफर्म है कि हर एक बच्चा कुछ ना कुछ पसंद कर रहा है, ऐसा कोई बच्चा नहीं जो कुछ पसंद नहीं कर रहा, है ना। ये चीज़ पहले लिखी हुई है क्वेश्चन, बट मैंने बोली नहीं। तो टोटल बचे थे पैंसठ, सिक्सटी फाइव, सिक्सटी फाइव में से टेनिस ओनली, टेनिस ओनली का मतलब पता है क्या, सिर्फ इस वाले पोर्शन की बात कर रहा है, ये टेनिस ओनली है, ठीक है। तो 65 में से 40 गए तो कितने बचे, 25। तो 25 हमारे पास आंसर हो जाएगा डायरेक्ट। तो ये क्वेश्चन आपका डायरेक्ट मैं समझा रहा हूं इसलिए टाइम लग रहा है, बट बिलीव मी अगर आप प्रैक्टिस पे आ गए आपको सेकंड्स नहीं लगेंगे और क्वेश्चन को विद इन सेकंड सोल्व कर देंगे आप। मैं इसको फॉर्मूला से कर देता हूं, मतलब आपको क्या निकालना है पोर्शन पता है, टेनिस ओनली। पहले तो एक बात समझ लीजिए आप, पहले आप एक बात समझ लीजिएगा, कौन सी बात पता है, अगर मैं ये पोर्शन शेड करता हूं, सपोज ये क्रिकेट और टेनिस ही है, है ना, तो this is a portion of only cricket lovers, only cricket lovers, this is the portion of only cricket lovers. और अगर मैं सिर्फ इस पोर्शन की बात करता हूं तो जहां पर लिखा आ जाए ना ओनली, तो सिर्फ टेनिस वाले ये बंदे की ही बात होगी, सिर्फ क्रिकेट वाले बंदों की ही बात होगी। इस वाले पोर्शन को बोलूंगा मैं only tennis lovers, only tennis lovers. But अगर मैं इस सर्कल को कुछ ऐसे बना दूं, अगर मैं इस सर्कल को कंप्लीटली फिल कर देता हूं लाइक this one, then पता क्या हो जाएगा, these are called cricket lovers, not only cricket lovers. तो प्लीज थोड़ा ध्यान देखिएगा, ये क्रिकेट लवर्स हो गए इसमें और इसमें। प्लीज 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 आप गहराई को समझो, यहाँ पे सिर्फ क्रिकेट लवर्स है, ओनली क्रिकेट लवर्स है, यहाँ पे टेनिस वालों का कोई इंक्लूड नहीं है। लेकिन यहाँ पे क्रिकेट वाले लवर्स है, क्रिकेट वाले साथ साथ कुछ और भी बच्चा हो सकता है जो टेनिस को भी पसंद करे, वो बच्चा भी हो सकता है इसके अंदर टेनिस को भी पसंद करे। एग्जाम्पल क्रिकेट लवर्स 40 थे तो 40 स्टूडेंट्स हमारे पास ये पूरा सर्कल आ जाएगा।
तो थर्टी प्लस टेन फोर्टी हो जाएगा। कुछ खोपड़ी में घुसी बात, अरे हाँ या ना? तो बोला ठीक है, ये चीज अभी बनाई थी ना, बैक करके प्लीज नोट कर लीजिएगा, ठीक है। बोला ठीक है, फॉर्मूले चलते हैं। मतलब हमें क्या चाहिए? ओनली टेनिस लवर्स, और ओनली टेनिस लवर्स मतलब ये वाला पोर्शन, तो हमें चाहिए था सिर्फ ये वाला पोर्शन, this one, और this one is what. अगर मैं इसको ए मान लेता हूं, इसको मैं बी मान लेता हूं, है ना, तो हमें चाहिए बी में से ए वाले पोर्शन को, तो हमें चाहिए B minus A portion, B minus A portion. मतलब इसको कैसे कर सकते हो? मतलब आप इसको कर सकते हो ए यूनियन बी में से एन ए को माइनस कर दीजिए। अभी थोड़ी देर पहले फॉर्मूला लिखवाया भाई मैंने एक, मुझे इस वाले पोर्शन को चाहिए ना, इसको लिखने के दो तीन तरीके हैं, लेकिन मैं किसको यूज कर रहा हूं? मैं यूज कर रहा हूं एन ए यूनियन बी में से एन ए को माइनस कर दे रहा हूं, मेरे पास यही बचेगा। बोला सर आपने ये यही यूज क्यों किया? क्योंकि मुझे सारा डाटा पता है। एन ए यूनियन बी मतलब सारे के सारे बच्चे, और सारे के सारे बच्चे कितने हैं मेरे पास? पैंसठ, पैंसठ। और कितने बच्चे हैं मेरे पास ए वाले, मतलब क्रिकेट लवर्स वाले, बोला वो फोर्टी है, कितना आ जाएगा? पच्चीस। तो डायग्राम से भी कर सकते हो, फॉर्मूला से भी कर सकते हो, दोनों चीज़ इंपॉर्टेंट है, दोनों चीज़ इंपॉर्टेंट है। कभी-कभी कुछ क्वेश्चंस डायग्राम से नहीं बन पाते तो हमें फॉर्मूला की जरूरत पड़ती है। कभी-कभी कुछ क्वेश्चंस फॉर्मूला से जरूरत नहीं पड़ती, डायरेक्ट डायग्राम बनाओ, मजे पाओ और नंबर पाओ, सिलेक्शन पाओ, ठीक है। चलो फटाफट नोट कीजिएगा, कुछ और क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं हम आपके साथ। Do fast, hurry up hurry up, हो गया? चलो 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 आगे चलते हैं। अब सुनो, मैं एक फॉर्मूला और लेके आ रहा हूँ, है ना, तीन फॉर्मूला डिस्कस कर चुके हैं, चौथा फॉर्मूला लेके आ रहा हूँ। मतलब अगर मेरे पास तीन sets हैं, तीन sets हैं, मतलब कौन कौन से, मतलब ए बी सी, मतलब एक बात बताओ, अभी आपने जो फॉर्मूला लिखा वो ए यूनियन बी का लिखा, N A union B is equal to N A plus N B minus N A intersection B, ठीक है। मतलब अच्छा, अब जरा मुझे इसका फॉर्मूला लिखकर दिखा दीजिएगा, मतलब किसका, मतलब इसका, मतलब इसका किसका, इसका, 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 ए बी और सी। कभी भी, कभी भी तीन सेट बोलेंगे आपको, कभी भी तीन सेट बोलेंगे आपको, तो आपको कृपया करके यही बनाना पड़ेगा। जब तक आपको कुछ और वर्ड ना बोला जाए, डिसजॉइंट, म्यूचुअल एक्सक्लूसिव, ये सब ना बोला जाए, तब तक आपके पास अगर कभी भी तीन चीजों का जिक्र होता है ए बी सी, तो आपको कुछ ऐसा ही डायग्राम बनाना है। बोला ठीक है, बोला मुझे क्या चाहिए, मुझे चाहिए N A union B union C. अब जरा ध्यान से देखना, मुझे A union B union C का फॉर्मूला चाहिए तो क्या क्या करना पड़ेगा।
मतलब आपको पता है क्या, मतलब कि मुझे ये सारा पोर्शन, मतलब कि सारे पार्ट कंक्लूड कर रहा हूं, ये पोर्शन भी चाहिए, ये भी, ये भी, ये भी, ये भी, ये भी और ये भी, लेकिन सारा एक एक बार चाहिए। जहां जहां बिंदियां लगी हैं, जहां जहां बिंदियां लगी हैं, मुझे ये सारा का सारा पोर्शन चाहिए। उस, उसका मतलब ये है A union B union C. बोला ठीक है, लेकिन एक बार चाहिए ना, दो बार तो नहीं चाहिए। बोला ठीक है, तो कैसे लिखेंगे अब देख लो, अब जरा ध्यान से देखो। बोला सबसे पहले लिखता हूं मैं एन ए वाले पार्ट को लेता हूं। बोला जैसे ही एन ए वाले पार्ट को लूंगा तो ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट और ये, अरे पूरा का पूरा सर्कल आ जाएगा ना भाई। एन ए वाले पार्ट में तो पूरा का पूरा सर्कल आ जाएगा ना। बोला यस, तो पूरा का पूरा सर्कल आ जाएगा। बोला एक काम करो, एन बी ले लो, जैसी एन बी वाला सर्कल लूंगा तो ये वाला भी आ जाएगा, लेकिन ये वाला भी दोबारा और ये वाला भी दोबारा और ये तो एक बार ही आएगा। बोला यस, एन बी आ गया, प्लस एन सी भी ले लीजिए। बोला, बोला एन सी लेंगे तो ये वाला तो एक बार आया, लेकिन ये वाल, ये वाला मैं इसको दूसरी डिजाइन से कर लेता हूं, ये वाला भी आ गया, ये वाला भी आ गया और ये वाला भी आ गया। बोला यस, बोला ये तीन पार्ट में तो सारे आ गए, लेकिन हमें तो ये पोर्शन, ये पोर्शन, ये पोर्शन, ये पोर्शन भी एक एक बार चाहिए, जैसे यहां पर, यहां पर, यहां पर मिला हुआ है। तो बोला कुछ माइनस करना पड़ेगा, कुछ माइनस करना पड़ेगा दया, कुछ माइनस करना पड़ेगा। किसको माइनस करें, किसको माइनस करें? बोला आप एक काम करो ना, ये जो पार्ट दिख रहा है आप इसको माइनस कर दीजिएगा। बोला कितनी बार? बोला एक बार। बोला जैसी मैं, ये कौन सा पार्ट है पता है? अरे खुल जा भाई, ये पार्ट माइनस कर दीजिए। बोला जैसे इस पार्ट को माइनस करूंगा तो दो बार थे एक बार बच जाएगा, और तीन बार थे दो बार बच जाएगा। तो बोला माइनस कर दीजिएगा एन ए इंटरसेक्शन बी। बोला जैसे ही माइनस किया एक हट गया यहां से और एक हट गया यहां से। बोला अब माइनस कर दीजिएगा ए और सी का इंटरसेक्शन, ए और सी का इंटरसेक्शन। बोला माइनस कर दिया एन ए इंटरसेक्शन सी, और बोला ऐसे क्योंकि माइनस कर दिया ना तो एक बार ये हट गया और एक बार ये हट गया, सपोज सपोज सपोज। बोला ऐसे ही दो, यहाँ पे दो, यहाँ पे भी दो बार है ना भाई, तो आप इसको जब माइनस करने बैठेंगे तो आप इसको भी माइनस कर दीजिएगा बी इंटरसेक्शन सी, और जैसे आप इसको माइनस करेंगे तो ये भी हट गया और ये भी हट गया। बोला ठीक है, ये भी एक बार काउंट हो चुका है, ये भी एक बार, ये भी एक बार, ये भी, ये भी, ये सारे पोर्शन एक एक बार काउंट हो गए। लेकिन प्लीज अपनी आंखों को खोल के देखो, खोल के देखो, ये जो पोर्शन दिख रहा है ये पोर्शन वो पोर्शन है जो एक बार भी काउंट नहीं हुआ। मतलब कि इतनी सारी इक्वेशन लिख दी लेकिन ये पोर्शन अभी तक काउंट नहीं हुआ। तो बोला आप इस पोर्शन को आप इस पोर्शन को ऐड कर दीजिएगा, आप इस पोर्शन को ऐड कर दीजिएगा A intersection B intersection C. ये पोर्शन वही पोर्शन है जो तीनों में कॉमन आ रहा है, ये पोर्शन वही पोर्शन है जो तीनों के तीनों सर्कल में कॉमन आ रहा है। ए में भी कॉमन आ रहा है, बी में भी आ रहा है, सी में भी आ रहा है। That's the reason इसको हम बोलते हैं A intersection B intersection C. So इसको हम क्या कर देंगे, add. So this is your formula, this is your formula. कुछ खोपड़ी मुझे बात आसान है, आसान है, मुश्किल नहीं है। याद करोगे तो और मर जाओगे, समझ लो आसान पड़ेगा। बोला कैसे याद किया, बोला N A N B N C और एक बार इसको माइनस किया, इसको और इसको, और इसको ऐड कर दो, क्योंकि, क्योंकि तीनों बार माइनस किया तो तीनों बार कट गया ना ये। तो हमारे पास एक फॉर्मूला बनकर आ गया, N A union B union C और is equals to N A intersection, sorry N A union B union C is equals to N A plus N B minus plus N C minus A intersection B minus B intersection C minus A intersection C plus A intersection B intersection C. सही बोला, ठीक है ना। चलो फटाफट नोट करो, ठीक है। अरे समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है ना, चलो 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 जल्दी से कुछ क्वेश्चन डिस्कस करेंगे हम, बड़े प्यारे प्यारे। चलो हो गया। वीडियो को पॉज करके नोट डाउन कर लिया करो आप लोग, है ना। ऐसे नहीं कि वीडियो चल रही है चल रही है और आप लोग इंतजार करते रहेंगे, नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो पाएगा। चलो मैं आगे आपके एक फॉर्मूला की बात करता हूँ, हम्म, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। Number of elements in exactly, in exactly two of the sets, two of the sets A B and C. एक बात बताओ, हमें number of elements in exactly two of the sets, मतलब कि दो सेट में से एक सेट में एग्जैक्टली बैठा हो। जैसे कि पता है किसकी बात कर रहा हूँ, I think इस मार्कर को भूख लगी है, मार्कर की इंक है वो थोड़ी सी डाउन हो गई है। तो आपके पास किन सेट दिख रहे हैं, exactly two of the sets A B C, तो तीन सेट दिख रहे हैं ना। और जैसे ही हमारे पास तीन सेट बनेंगे तो हमें तो एक ही डायग्राम याद आएगा, दो सेट ऐसे और तीसरा सेट इसको काटते हुए चला जाएगा। इसको मैं ए बोलूँगा, इसको मैं बी बोलूँगा और इसको मैं सी बोलूँगा। अब क्या कह रहा है, पहले ध्यान से देखो, आपको क्वेश्चन आया है जेईई मेंस में, क्वेश्चन आया 2019 या 2020 के आसपास, 19 या 20 में से एक साल में आया था, इसी ला-, इसी ला-, इसी फॉर्मूले के ऊपर। अब बच्चे इस फॉर्मूले को रटते हैं, अरे भाई रटने की जरूरत नहीं है ना, बात समझो, बात समझो। मैं पहले इस, इसमें इंक भर लेता हूँ, मैं पहले इसके अंदर इंक भर लेता हूँ।
तो आपको यहाँ पर क्या बोल रहा है, number of elements in exactly two, exactly two. क्या मैं कह दूँ यहाँ पर तो वो एलिमेंट आते हैं जहाँ पर सिर्फ ए में आ रहे हैं, लेकिन यहाँ पर वो एलिमेंट्स आ जाएँगे जो ए में भी काउंट हो रहा है, बी में भी काउंट हो रहा है। इसकी बात कर रहा हूँ, number of elements in exactly two of the sets. तो ये वाला पोर्शन भी तो वो हो गया जहाँ पर दो सेट में काम आ रहे हैं, और ये वाला सेट भी तो हो गया जो आपके पास दो में लिखा जा रहा है। तो मतलब वो इस पर्टिकुलर रीजन की बात कर रहा है यहाँ पर, और अगर वो इन दोनों की इस रीजन की बात कर रहा है तो आप इसको कैसे लिखोगे? बोला आप इसको लिख, लिख देंगे कैसे? अगर मैं इस पूरे पार्ट को ले लूं, ठीक है, समझ तो गए ना, मुझे क्या करना पड़ेगा ना, समझाना पड़ेगा, वरना लिखना तो कोई बड़ी बात नहीं है फॉर्मूले को। अब सुनो, मुझे चाहिए ये पोर्शन, ये पोर्शन, ये पोर्शन, तो ये वाला पोर्शन कैसे लिखेंगे? मतलब आप एक काम कीजिए, ये वाला पोर्शन लिख लीजिए। ये कौन सा पोर्शन है? बोला ये तो ए और बी का इंटरसेक्शन है, तो बोला एन ए इंटरसेक्शन बी, लेकिन ए इंटरसेक्शन बी में ये भी काउंट हो गया और ये भी काउंट हो गया। बोला फिर कौन सा लिखोगे? बोला फिर लिख दीजिए ए और सी का इंटरसेक्शन, इसमें तो ये भी काउंट हो गया, ये भी काउंट हो गया। बोला एन ए इंटरसेक्शन सी, बोला प्लस ये इसको लिख लीजिए, इसमें ये वाला पोर्शन और ये वाला पोर्शन काउंट हो गया बी इंटरसेक्शन सी में। और बोला हमें तो सिर्फ ये, ये और ये चाहिए, लेकिन ये तो फालतू आ गया ना, तो बोला क्या करोगे? बोला एक दो तीन, तीन बार हमारे पास रीजन फालतू आ रहा है, हमें हटाना है, तो बोला माइनस कर दीजिए थ्री टाइम्स। कौन से पोर्शन को? बोला ये पोर्शन तो मेरे पास A intersection B intersection C है। बोला यस, बोला यस। तो हमारे पास ये फॉर्मूला बन गया number of elements in exactly two of the sets का this one. Formula रटना मना है, समझना है, समझ गए तो फॉर्मूला आराम से लिख दोगे। इसका क्या किसी का भी लिख दोगे, यस और no? Please fast to note it down, fast to note it down, ठीक है। साथ साथ एक फॉर्मूले की बात और कर लेता हूँ। हो गया नोट? मैं इसे में कुछ एडजस्टमेंट कर रहा हूँ। बोल रहे हैं number of elements in at least two of the sets. Number यहाँ पे था एग्जैक्टली, यहाँ पे था एग्जैक्टली। अब मैं बात किससे कर रहा हूँ? Number of elements in at least, और you know what at least मतलब क्या होता है? कम से कम, कम से कम। तो बोल रहे हैं number of elements in at least two of the sets, कम से कम दो में तो होना चाहिए, ज्यादा से ज्यादा तीन भी हो सकता है। भाई मैं बोल रहा हूँ कम से कम तुम्हारी जेब में दस रुपए होने चाहिए, तो ज्यादा से ज्यादा पंद्रह भी हो सकते हैं, बीस भी हो सकते हैं, सौ रुपए भी हो सकते हैं, लेकिन दस रुपए से कम नहीं हो सकते ना। बात समझो, मैंने कहा you have at least ten rupees in your pocket, you have to, तो इसका मतलब क्या है? कम से कम दस रुपए आपकी जेब में होने चाहिए।
कम से कम दस, ज्यादा से ज्यादा कुछ भी हो सकता है ना। That is my point. यहाँ पे क्या बोला है, number of elements in at least two of the sets, at least two of the sets, कम से कम दो सेट में होना चाहिए भाई, तीन सेट में भी तो हो सकता है। और अगर तीन सेट में हो सकता है, अगर तीन सेट में हो सकता है तो मतलब दो में तो हो सकता है, तीसरे के अंदर भी हो सकता है, तो वो इस पोर्शन को भी इंक्लूड करने की बात कर रहा है, वो इस पोर्शन को भी इंक्लूड करने की बात कर रहा है। मतलब अब आपको वो फॉर्मूला लिखना है, वो फॉर्मूला लिखना है जिसमें ये चारों पार्ट आ जाए, सिर्फ ये चारों पार्ट। सिंपल है ना। अभी अभी आपने लिखा ये फॉर्मूला, यहाँ तक देखो, इसको छोड़ो अभी, एक बात बताना, इसमें तो ये एक बार काउंट हो गया था, ये एक बार ही, ये एक बार, लेकिन ये तीन बार काउंट हो गया था। लेकिन इस बार मुझे तीन बार नहीं, पिछली बार तो मुझे कुछ भी नहीं चाहिए था, पिछली बार तो मुझे कुछ भी नहीं चाहिए था, that's the reason कि मैंने तीन बार माइनस कर दिया। इस बार मुझे एक बार चाहिए ना वो पोर्शन, एक बार चाहिए, मतलब दो बार मुझे माइनस करना पड़ेगा, मुझे दो बार माइनस करना पड़ेगा। मैं सिर्फ यहाँ पे twice, twice of number of elements A intersection B intersection C कर दूँगा, क्योंकि तीन बार मेरे पास ये पोर्शन मिला हुआ है, मुझे तीन बार पोर्शन मिला, एक बार इसको लिया, इसको लिया, इसको लिया, लेकिन तीन बार में से मुझे सिर्फ एक बार चाहिए इस बारी, दो बार नहीं चाहिए। तो दो बार मैंने क्या करना पड़ेगा मेरे को, माइनस। जैसे ही फॉर्मूला लिखूँगा, इसका मतलब ये जो चार पोर्शन दिख रहे हैं, एक दो तीन चार, ये वही फॉर्मूला दे रहा है। मतलब आसान नहीं है। आपको क्या लग, कुछ भी तो नहीं करना आपको, आपको सिर्फ थोड़ा सा सोचना है और फॉर्मूला को तो आप खुद से जनरेट कर दोगे। यस और no? Again again fast note it down, fast to note it down, fast to note it down. मैं एक फॉर्मूले की बात और कर लेता हूँ साथ साथ, है ना, लगे हाथ। हो गया नोट, हो गया नोट, यस यस सर, हो गया नोट, हो गया नोट। तो आगे चलो, मैं पूरा नहीं मिटाऊँगा। अब सुनो, number of elements in exactly one of the set, exactly one of the sets A comma B comma C, मतलब वो पोर्शन चाहिए जो सिर्फ और सिर्फ एक ही पोर्शन में आएगा, जो सिर्फ और सिर्फ एक ही पोर्शन में आएगा। कौन सा पोर्शन आएगा आप खुद ही बता दीजिए। क्या मैं कहता हूँ ये पोर्शन दिख रही है, बिंदी दिख रही है, मतलब मैं, मैं चाह नहीं रहा हूँ इसको अपलोड करना, मुझे मिट-, मिटाना पड़ेगा। मैं इस वाले पोर्शन की बात कर रहा हूँ, सिमिलरली इस वाले पोर्शन की बात कर रहा हूँ और इस वाले पोर्शन की बात कर रहा हूँ। मुझे ये पोर्शन चाहिए भाई साहब, तो मैं क्या लिखूं? बोला अगर ये पोर्शन चाहिए तो आपको पूरा का पूरा सर्कल ले लो ए, लेकिन अगर आपने एन ए लिख दिया तो इस एन ए में तो भाई साहब ये भी मिल जाएगा, ये भी मिल जाएगा, ये भी मिल जाएगा, ये भी मिल जाएगा।
मुझे पोर्शन चाहिए था ये वाला, इस पोर्शन को लिखूंगा तो मुझे पूरा बी सर्कल काउंट करना पड़ेगा एक बार तो। अरे बाद में माइनस कर दूंगा ना मैं, बाद में माइनस कर दूंगा जो जो फालतू आ रहा है। तो एन बी में ये भी मिल गया, ये भी मिल गया, ये भी मिल गया, ये भी मिल गया। मुझे पोर्शन चाहिए था ये वाला, सी वाला, तो बोला आप सी को काउंट कर दीजिए, लेकिन इस सी वाले पोर्शन में ये भी काउंट हो गया, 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 लेकिन मुझे तो भाई साहब सिर्फ ये वाला, ये वाला और ये वाला चाहिए था, जहां पर मैंने सिंगल टिक है वहां पर बस। बोला अच्छा, मतलब आपको ये पोर्शन नहीं चाहिए ना। बोला अगर आपको ये पोर्शन नहीं चाहिए तो आप इस पोर्शन को माइनस कर दीजिए। बोला कितनी बार? बोला दो बार। मैं फिर इसके बाद इसके ऊपर आऊंगा, बोला दो बार माइनस कर दीजिए। बोला किसको? बोला ए इंटरसेक्शन बी को, ट्वाइस ऑफ ए और बी का इंटरसेक्शन, क्योंकि ए और बी का इंटरसेक्शन में ये पोर्शन आ जाएगा। तो बोला minus twice of A intersection B. जैसे ही मैंने माइनस किया दो बार तो ये बिंदी गई, ये दो बार हो गया था ना, दो बार कट हो गया, ये तीन बार था, एक दो तीन, ये कट हो गया, दो बार कट हो चुका है। बोला अब ए और सी के इंटरसेक्शन कट कर दीजिए। बोला दो बार। जैसे ही मैंने ए और सी के इंटरसेक्शन को कट किया, जैसे ही मैंने ए और सी के इंटरसेक्शन कट किया दो बार, तो ये तो कट हो गया भाई साहब, लेकिन ये तो एक ही पोर्शन था, ये तो एक बार कट होगा, लेकिन एक बारी हम नेगेटिव में चले गए। अब अब हम नेगेटिव में जा चुके हैं, मुझे इसको प्लस बनाना पड़ेगा, क्योंकि करना था एक बार माइनस और हो रहा दो बार माइनस। बोला ऐसे ही आपको इसको तो माइनस करना पड़ेगा दो बार, इसको भी तो माइनस करना पड़ेगा ना दो बार, क्योंकि ये भी दो बार काउंट हो रहा है। बोला ये कौन सा पोर्शन आ रहा है, किसमें, किसमें आएगा, किसमें आएगा? बोला बी और सी के इंटरसेक्शन में। बोला twice of B intersection C. बोला जब दो बार आपने इसको माइनस किया, ये तो बड़ी प्यार से दो बार कट गया, लेकिन दो माइनस यहां पर भी आ गए, मतलब तीन नेगेटिव में जा चुका है ये पोर्शन। मतलब कि इस पोर्शन को हमने तीन बार फालतू माइनस कर दिया है। हमने तो इक्वेशन को बैलेंस करना है, हमें इक्वेशन बैलेंस मतलब हमें तो सिर्फ ये, ये और ये चाहिए था, लेकिन ये तीन बार माइनस हो चुका है, तो इसको तो मुझे बनाना पड़ेगा जीरो, और अगर मुझे इसको जीरो बनाना पड़ेगा तो मुझे plus three times of this portion करना पड़ेगा। और ये पोर्शन पता कौन सा है? A intersection B intersection C. मतलब आपको प्लस थ्री टाइम्स करना पड़ेगा A intersection B intersection C, क्योंकि ये आपके पास तीन बार एक्स्ट्रा माइनस हो चुका था, तीन बार एक्स्ट्रा माइनस हो चुका था। That's the reason कि आपको यहाँ पे प्लस थ्री टाइम्स करना पड़ेगा। अब ये बैलेंस हो गया और ये जीरो बन गया। अब हमारे पास ये जो बचा ना इस इक्वेशन से, वो एक बार ये वाला पोर्शन बचा, मतलब मैं दिखा देता हूँ आपको, मतलब ये वाला पोर्शन बच गया। हमें सिर्फ इसी पोर्शन से मतलब था, हमें सिर्फ और सिर्फ इसी पोर्शन से मतलब था, और यही पोर्शन हमारा निकल कर आ गया, यही पोर्शन हमारा निकल कर आ गया। Number of elements in exactly one of the sets, one of the sets A comma B comma C. अरे खोपड़ी में घुसी या नहीं घुसी बात, समझ में आ रहा है? ठीक है, फटाफट नोट कीजिएगा। कुछ क्वेश्चंस भी कर लेते हैं हम कवर, कुछ क्वेश्चंस कवर कर लेते हैं। चलो।
ठीक है, चलो मैं एक क्वेश्चन लिख देता हूं, तब तक आप वीडियो को पॉज करके नोट डाउन करें। तो आपके पास एक बेहतरीन क्वेश्चन आया और इस क्वेश्चन को सीख गए तो मतलब आपकी काफ़ी अच्छी खासी, पहले तो सबसे पहले आप प्लीज़ वीडियो को पॉज करें और try to solve these types of questions by both, by Venn diagram, by Venn diagram and by equations. मतलब ठीक है, आपके पास पहले क्वेश्चन पढ़ो। आपके पास एक स्कूल में 800 बच्चे हैं, जैसे कि आपके अपने स्कूल में 800 बच्चे हैं, एग्जाम्पल ओके, एग्जाम्पल ओके, उसमें से 224 बच्चे ऐसे हैं, सिर्फ लड़के, 800 लड़के हैं, ठीक है, उनमें से आठ सौ, आठ सौ बॉयज में से, 800 बॉयज में से 224 बच्चे वो हैं जो क्रिकेट खेल रहे हैं। ओनली क्रिकेट नहीं लिखा है, ओनली क्रिकेट आता तो उसका मतलब अलग होता, क्रिकेट आता है तो उसका मतलब कंप्लीट सर्कल हो जाता है। 240 हॉकी, 336 बास्केटबॉल, 64 बच्चे वो हैं जो बास्केटबॉल भी खेलना पसंद करते हैं और हॉकी भी खेलना पसंद करते हैं। 80 बच्चे वो हैं जो क्रिकेट भी और बास्केटबॉल भी, 40 बच्चे वो हैं जो क्रिकेट भी और हॉकी भी, और 24 बच्चे ऐसे हैं जो क्रिकेट, बास्केटबॉल एंड हॉकी तीनों चीज़ें खेलना पसंद करते हैं। वो हमारे पास 24 बच्चे हैं। आपको क्या बताना है? आपको वो बच्चे बताने हैं जो कोई सा भी गेम नहीं खेल रहे हैं, जो कोई सा भी गेम नहीं खेल रहे हैं। बोला ठीक है ना, अगर तीन चीज़ चल रही हैं, क्रिकेट, बास्केटबॉल और हॉकी, तो मैं इन तीन चीज़ को, क्रिकेट को मान लेता हूँ ए, इसको मान लेता हूँ बी, इसको मान लेता हूँ सी। चलो ए बी सी भी क्यों मानना, छोड़ो ना, इत-, मैं पहले तो वेन डायग्राम से बनाता हूँ, और वेन डायग्राम अगर बन गया तो फॉर्मूला बड़ा आसान है, फॉर्मूले में कोई दिक्कत नहीं है, फॉर्मूला आसान है। लेकिन आप एक बात सोचो, अगर आपके पास एक क्रिकेट है और अगर आपके पास ये बास्केटबॉल है, सॉरी इसके बाद हॉकी ले लेते हैं ना, क्योंकि सेकंड नंबर पे हॉकी आ रहा है ना, वैसे कुछ भी ले सकते हो आप, इसको हॉकी ले लो, इसको हॉकी ले लो, इसको हॉकी ले लो, कुछ फर्क नहीं पड़ता इससे तो भाई साहब, कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। और ये हमने बास्केटबॉल ले लिया। स्टार्टिंग करेंगे हम यहाँ से हमेशा, जो सबसे छोटा पोर्शन है जो तीनों में कॉमन आ रहा है वहाँ स्टार्टिंग करेंगे। मतलब अब देखो कितने बच्चे ऐसे हैं जो तीनों चीज़ पसंद कर रहे हैं, मतलब 24 बच्चे ऐसे हैं जो क्रिकेट भी, बास्केटबॉल भी और हॉकी भी। तो यही तो वो पोर्शन है, यही तो वो पोर्शन है जो क्रिकेट भी, बास्केटबॉल भी और हॉकी भी आ रहा है, क्योंकि ये पोर्शन क्रिकेट में भी आ रहा है, बास्केटबॉल में भी आ रहा है और हॉकी में भी आ रहा है। बोला यस। मतलब अब आते हैं ऊपर वाले पे, क्रिकेट और हॉकी 40 बच्चे हैं, क्रिकेट ये रहा, हॉकी ये रहा, तो क्रिकेट और हॉकी खेलने वाले बच्चे टोटल इतने हैं, लेकिन टोटल बच्चे 40, और 40 में से 24 बच्चे तो हो चुके हैं, और यहाँ पे कितने बच्चे मेरे पास 16, यहाँ कितने बच्चे 16। अगर लिखा आता ओनली क्रिकेट एंड हॉकी तो बात अलग होती, जब क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे तब समझ में आएगा बात। लेकिन क्रिकेट और हॉकी बोला था तो क्रिकेट और हॉकी में तो भैया टोटल पोर्शन ये हो गया, तो मतलब इन दोनों में कॉमन 40 होने चाहिए, 24 पहले से हो चुके थे, 16 बच गए यहाँ पे।
अब बोल रहा है क्रिकेट एंड बास्केटबॉल में अस्सी, क्रिकेट और बास्केटबॉल में अस्सी, मतलब वो इस पोर्शन की बात कर रहा है जो दोनों में कॉमन आ रहा है, क्रिकेट में और बास्केटबॉल में अस्सी है, तो ये चौबीस है ना, तो चौबीस है मतलब अस्सी में से चौबीस गया तो छिहत्तर और छप्पन बच गया, मतलब छप्पन बच्चे मेरे पास यहाँ पर हो गए। इससे ऊपर चलो, बास्केटबॉल एंड हॉकी में चौ-, चौंसठ है, sixty four, basketball and hockey में सिक्सटी फोर है, तो सिक्सटी फोर माइनस ट्वेंटी, क्योंकि ट्वेंटी फोर तो ऑलरेडी बैठे हुए हैं, तो सिक्सटी फोर में ट्वेंटी फोर हो गए तो फोर्टी, तो फोर्टी स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो हमारे पास यहाँ पर बैठे हुए हैं, मतलब जिनको अब देखो सब कुछ अच्छा करा, यहाँ तक सब कुछ मस्त नंबर्स के फॉर्म में बन गया। अब ऊपर चलो, अब कहीं भी चलो, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, जहाँ तुम्हारा मन करे। Three thirty six basketball, total basketball को पसंद करने वाले तीन छत्तीस है, लेकिन तीन सौ छत्तीस में से ये तो हो चुके हैं छप्पन और चौबीस, अस्सी और चालीस, एक सौ बीस, तो तीन सौ छत्तीस में से एक सौ बीस को माइनस कर दीजिए, छः एक और दो, तो दो सौ सोलह बच्चे बच गए मेरे पास यहाँ पर। तो अब आप काउंट करोगे बास्केटबॉल वाले बच्चों को, तो टोटल बास्केटबॉल के तीन सौ छत्तीस बच्चे ही हैं। हॉकी में देखो जरा, हॉकी में दो सौ चालीस बच्चे हैं, हॉकी में दो सौ चालीस, चौबीस और सोलह चालीस, चालीस चालीस अस्सी, तो अस्सी बच्चे ऑलरेडी बैठे हुए हैं। अगर दो सौ चालीस में से अस्सी माइनस कर दिए तो वन हंड्रेड सिक्सटी, तो एक सौ साठ बच्चे यहाँ बच गए। और क्रिकेट में देखो टू ट्वेंटी फोर, क्रिकेट में two twenty four, six fifty six और ट्वेंटी फोर हमारे पास एट्टी ऑलरेडी अकर हो चुके हैं, एट्टी और सिक्सटीन नाइन्टी सिक्स, तो two twenty four, two twenty four में से नाइन्टी सिक्स माइनस करोगे तो आठ और इक्कीस में से नौ हो गया तो बारह, है ना, आठ चौदह कैरी एक दस और दो बारह, ठीक है, वन ट्वेंटी एट, तो एक सौ अट्ठाईस बच्चे हो गए मेरे पास यहाँ पर। मतलब पता है क्या, ये तो चलो मैंने क्वेश्चन ये पूछ लिया कि आपसे नोट प्ले एनी गेम, आपके पास पूरे स्कूल में बच्चे कितने हैं? आपके पास पूरे स्कूल में बच्चे कितने हैं? आठ सौ। और आठ सौ में से अगर आप इन सबको माइनस कर दोगे यूनियन वालों को, पता क्या कहना चाह रहा हूँ, टोटल स्ट्रेंथ कितनी है मेरे पास? आठ सौ। आठ सौ में से अगर आपने N A union B union C को माइनस कर, समझो ना, ये पूरा स्कूल है, ये पूरा स्कूल है रेक्टेंगल पोर्शन, और इस रेक्टेंगल पोर्शन में से आपने यूनियन को माइनस कर दिया तो यही तो पोर्शन बचेगा। वो एक्चुअली इसी पोर्शन की बात करना चाह रहा है जो बच गया, क्योंकि इस पोर्शन में वो बच्चे बैठे हैं जो कुछ भी नहीं खेल रहे, जो कुछ भी नहीं खेल, जो बिल्कुल पागल है, कुछ नहीं खेलते। खेलना ज़रूरी है, खेलना भी ज़रूरी है ना। तो बोला आठ सौ में से माइनस कर दीजिए इन सबको ऐड करके, सबको ऐड कर देते हैं, ये कितने हो गए? दस चौबीस, दस चौबीस, एक काम को थोड़ा इजी ऐड कर देते हैं ना, हॉकी में दो सौ चालीस है ना, दो सौ चालीस ऐड ही करना पड़ेगा भाई, दो सौ चालीस, एक सौ अट्ठाईस और छप्पन और दो सौ सोलह, इतनों को ऐड कर दीजिए, आठ छः चौदह, छः बीस जीरो कैरी दो, छः सात आठ, आठ एक नौ और पाँच चौदह का चार कैरी वन, दो और एक तीन चार पाँच छः, छः सौ चालीस बच्चे हो गए टोटल, मतलब आठ सौ छः चालीस गए तो एक सौ साठ, मतलब एक सौ साठ बच्चे ऐसे बच्चे ऑप्शन में है क्या? यस, मतलब एक सौ साठ बच्चे ऐसे बचे जो कुछ भी खेलना पसंद नहीं करते हैं, जो कुछ भी खेलना पसंद नहीं करते हैं, समझ पा रहे हो ना? इस सबको माइनस कर दिया। ये तो क्या डायग्रामेटिकली आप इसको बाई इक्वेशन सोल्व कर सकते हो, पता है, बस आपको पता होना चाहिए कि आपको निकालना क्या है। मतलब आपको निकालना है 800 minus N A intersection A union B union C, क्योंकि आपको चाहिए वो बच्चे, डायग्राम तो बनाना पड़ेगा आपको, पूरे स्कूल में से यूनियन को माइनस करना था ना, और आप यूनियन वाला फॉर्मूला निकालना सीख चुके हैं, और आप यूनियन वाला फॉर्मूला निकाल, मैं हल्का सर्व कर रहा हूँ, प्लीज आप थोड़ा सा लिख लीजिएगा तब तक, है ना। मैं हल्का सा एक बारी फॉर्मूला, मतलब 800 माइनस यूनियन, तो आपको सिंपली 800 माइनस यूनियन वाला फॉर्मूला लिख देना था, और यूनियन वाला फॉर्मूला क्या होता था, एन ए, है ना, N B plus N C minus N A intersection B minus B intersection C minus C intersection A plus plus, क्योंकि तीन बार माइनस, इसको माइनस किया, इसको माइनस किया, इसको माइनस किया, तीन बार, हमें तो एक बार चाहिए था, तो plus N A intersection B intersection C, सब कुछ लिखा हुआ था। आप इसे सोल्व करेंगे, 800 एन ए मतलब क्रिकेट वाले 224, बी वाले हॉकी वाले, सी वाले बास्केटबॉल वाले, minus A intersection B, A और बी का क्रिकेट और हॉकी का इंटरसेक्शन मतलब 40 बच्चे, इसको ए माना हुआ है, इसको बी और इसको सी, है ना। बी और सी का इंटरसेक्शन मतलब हॉकी और बास्केटबॉल का इंटरसेक्शन, हॉकी एंड बास्केटबॉल का intersection 64, C and A basketball और क्रिकेट खेलने वाले बच्चे, बास्केटबॉल और क्रिकेट खेलने वाले बच्चे 80, प्लस ए बी सी का इंटरसेक्शन जो तीनों खेलने वाले बच्चे हैं वो 24। अगर आप इसको करेंगे definitely you will get the same result as we want, that is this one, and you will get this one. Formula से भी बता सकता था मैं पहले, लेकिन डायग्राम से समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि काफ़ी क्वेश्चंस डायग्राम से चुटकियों में सॉल्व हो जाएंगे। समझ आ रहा है नहीं आ रहा? ठीक है, तो ऐसे हमारे पास बहुत सारे क्वेश्चंस मिलने वाले हैं, आप प्लीज़ ऐसे क्वेश्चन की प्रैक्टिस कीजिएगा, ठीक है। बाकी हम क्वेश्चन नेक्स्ट क्लास में करेंगे। अ, आपका सोच रहा हूँ मैं, ये क्वेश्चन तो मैं ऑलरेडी मैं कवर करा चुका हूँ, यस 2020 में कवर करा दिया, ये वाला क्वेश्चन हो गया, चलो ठीक है।
चलो जाते जाते एक क्वेश्चन और कर लेते हैं हम, ठीक है। एक्चुअली मैं इस क्वेश्चन को काफ़ी पसंद करता हूँ, इस क्वेश्चन को I like this one. Reason is that क्योंकि बच्चों को कन्फ्यूजन होती है, ठीक है, बट इससे रिलेटेड नहीं है, हमारा जो पहले पढ़ चुके हैं सेट सबसेट वगैरह उनसे रिलेटेड है। तो आप इसको नोट कीजिएगा फटाफट, जो भी समझ में आया हो जिससे भी नोट करना हो उससे नोट कीजिएगा, ठीक है। चलो कर दो, अब मिटा दूँ, मिटा दूँ, अरे हाँ है ना, काश बोल पाते तुम। अब मेरी बात सुनो, पहले मैं कुछ बातें एक बार रिवाइज कर लेना चाह रहा हूँ क्योंकि आपके पास कुछ क्वेश्चन है, मैं कंफ्यूजन, कंफ्यूजन ना हो, that's the reason कि मैं कुछ पहले सिंपल बातें बता देता हूँ आपको, ठीक है ना। अ, मेरे पास क्वेश्चन वो वाला है, ठीक है। मैं एक बात सुन लो, बस छोटी सी बात सुन लो। अगर मैं बोलता हूँ कि मेरे पास एक सेट ए है, उसमें एक्स वाई जेड है, चलो एक्स और वाई ले लेता हूँ बस, मैं क्यों फालतू कॉम्प्लिकेट करूँ। अगर मेरे पास एक्स और वाई है तो please tell me the subsets. तो आप कहोगे सबसेट सर फाइव होगा, एक्स होगा, और एक्स को डब्बे में बंद करोगे, वाई होगा और वाई को डब्बे में बंद करोगे, अरे मतलब करली ब्रेसेस यार, करली ब्रेसेस, और एक्स और वाई भी तो होगा एक सबसेट। बोला यस, ये चार मेरे पास सबसेट्स होंगे और आप इन चारों का पता था चार आने वाले, क्योंकि दो एलिमेंट है ना, और दो एलिमेंट है तो दो की पावर दो। सबसेट्स का जो फॉर्मूला होता है टू की पावर टू, टू की पावर एन, एन क्या होता है, नंबर ऑफ एलिमेंट। सब पढ़ चुके हो, सब पढ़ चुके हो, आप विद्वान हैं। तो ये हमारे पास सबसेट्स हैं। मैं पूछना चाह रहा हूँ पावर सेट, पावर सेट क्या होता है? सेट ऑफ द सबसेट, है ना। सबसेट्स को सेट बना दीजिए, मतलब यहाँ पर सबसेट्स में करली ब्रेसेस नहीं थे, अब करली ब्रेसेस लग जाएँगे क्योंकि ये पर्टिकुलर जो एलिमेंट्स है वो एक सेट बन जाएगा, वो एक सेट बन जाएगा। तो हमारे पास ये जो एलिमेंट्स हो गए वो हमारे पास पावर सेट, तो इनके ऊपर करली ब्रेसेस और इनके बाहर भी एक करली ब्रेसेस, ये हमारे पास पावर सेट बन जाएगा। छोटा सा क्वेश्चन और दे देता हूं आपको मैं। आप मुझे बता दो, x अगर एक एलिमेंट है और y मेरे पास कुछ इस तरीके का एलिमेंट है, एक डब्बे में बंद हुआ पड़ा है, एक कर्ली ब्रेसेस में बंद हो रखा है पहले से ही, तो मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे तो इन एलिमेंट्स के सबसेट चाहिए। तो कैसे लिखोगे आप, बस मुझे इतना बता दो, आप कैसे लिखोगे पता है? सर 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 एक तो, एक तो फाइव आएगा ही आएगा, क्योंकि फाइव तो आता ही है, because we know that the phi is a subset of every set, हमने लिखी थी ये बात। और अब एक एक्स एलिमेंट आएगा, ज-, अगर कोई भी सबसेट होता है तो वो पर्टिकुलर एलिमेंट एक कर्ली ब्रेसेस में बंद होता है।
अगर कोई भी सबसेट होता है तो वो एलिमेंट कर्ली ब्रेसेस में बंद होता है। कंफ्यूज मत होना, वाई मेरे पास पहले से कर्ली ब्रेसेस में बंद था तो एक बारी कर्ली ब्रेसेस में पहले से बंद था, लेकिन ये सबसेट है तो इसकी वजह से एक बारी कर्ली ब्रेसेस और बन जाएगी, एक बार कर्ली ब्रेसेस और बन जाएगी। Don't confuse with this one, don't confuse. और ये दो एलिमेंट्स हैं तो x को लिखेंगे और y को लिखेंगे और हमारे पास ये बन जाएंगे, तो ये सबसेट बन जाएंगे। और पावर सेट में हमारे पास यहाँ पे और यहाँ पर कर्ली ब्रेसेस लग जाएंगी। मेरा सवाल, मेरा सवाल ये रहेगा कि क्या ये है, ये सबसेट है ए का या ये बिलोंग्स टू ए करेगा? भैया ऐसा कुछ दिख रहा है आपको यहाँ पे? सिंगल कर्ली ब्रेसेस नहीं ना, सिंगल कर्ली ब्रेसेस तो नहीं है, तो यहाँ पे सिंगल कर्ली ब्रेसेस है तो ये तो बिलोंग करेगा ना, ये बिलोंग करेगा, सबसेट नहीं होगा ये। क्वेश्चन पे आता हूँ, बैक टू द क्वेश्चन. आपके पास क्वेश्चन में बोल रहा है कि हमारे पास यहाँ पर फाई है और यहाँ पे मेरे पास एक फाई है पहले से एलिमेंट लिखा हुआ और एक फाई को कर्ली ब्रेसेस में पहले से बंद किया हुआ है। तो बोल रहा है then the, then the power set बता दीजिए, पी ए का पावर सेट क्या होगा। सिंपल सी बात है, सब कुछ आपके सामने लिखा हुआ है, सब कुछ आपके सामने लिखा हुआ है। एक एक, एक सेट आपके पास है ना ए, उसके पावर सेट लिखने हैं, मतलब आपके पास कितने एलिमेंट है पता है? फाई यहाँ पर एलिमेंट का काम करेगा, यहाँ पर एक एलिमेंट ये हो गया, एक एलिमेंट ये पूरा का पूरा हो गया। आप जस्ट थोड़ी देर के लिए फाई को एक्स मान लीजिए। अगर मैं यहाँ पे एक्स मान लेता, अगर मैं यहाँ पे फाई को थोड़ी देर के लिए, प्लीज थोड़ी देर के लिए एक्स मान लो, सारे कंफ्यूजन क्लियर हो जाएगी सारे। ये एक्स तो वो क्या बन जाएगा, कर्ली ब्रेसेस में एक्स, एक फाई बन गया। एक एक्स को आपने कर्ली ब्रेसेस में बंद किया, एक आपने इसको कर्ली ब्रेसेस में बंद किया और फिर एक आपने इसको कर्ली ब्रेसेस में, तो आपके पास चार सबसेट्स ये तो बने। वापस से एक्स को फाइव में पुट कर दीजिए, कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगा। अदरवाइज आपको इतनी कंफ्यूजन होगी ना इसके अंदर कि आप सोच ना पाओगे। तो बोला आपके पास पावर सेट तो ठीक है, बोला power set is a subset of set of a subset. तो आपने पहले लगा दी कर्ली ब्रेसेस, क्योंकि मैंने यहाँ पे लगाई थी कर्ली ब्रेसेस पावर सेट। अब अंदर क्या लिखने हैं, अंदर लिखने सबसेट्स। सबसेट कौन होगा? बोला एक तो फाई खुद होगा, यहां पर फाई ये वाला फाई है जो हर सेट का सबसेट होता है, तो एक तो फाई होगा। अब ये एक एलिमेंट की तरह काम कर रहा है, तो इस फाई को हम कर्ली ब्रेसेस में बंद करेंगे। ये हमने इसको कर्ली ब्रेसेस में बंद किया। अब इसके बाद ये भी तो एक सबसेट बनेगा, और अगर ये सबसेट बनेगा तो इसको भी तो हमने कर्ली ब्रेसेस में बंद कर लेना है, और लास्ट में इन दोनों को काउंट कर लेना है, फाई को और फाई को। तो ये चार आपके पास सबसेट्स बन गए। आप इन बातों को ध्यान से देख लो, जितना हो सके उतना समझ लो, अदरवाइज Everything is gone. Most important question बता दिया मैंने आपको ये, और प्लीज़ ये क्वेश्चन को ढंग से समझ लो, यहाँ से समझो, यहाँ से समझो, यहाँ से समझो, कैसे समझो। मैं आपको बोलता हूँ कि फाई बिलोंग्स टू ए, बोला yes phi belongs to A क्योंकि वो बैठा हुआ है। अगर बिलोंग्स होता है तो भैया वो एलिमेंट्स आपका सेट में बैठा रहना चाहिए as it is. Phi you का यू बैठा हुआ है। और अगर मैं बोलूं फाई सबसेट है क्या, फाई सबसेट ऑफ ए, देखो सबसेट के अंदर, सबसेट में अगर मैं बात करूं सबसेट की तो यहां पे क्या बन जाएगा, सबसेट बन जाएगा, यहां पे अट जाएगा, यहां पे अट जाएगा। तो सबसेट अगर है तो सबसेट में क्या फाई बैठा हुआ है, बैठा हुआ है, अभी भी फाई बैठा हुआ है, लेकिन ये फाई अलग है जो हर सबसेट में आता है, और ये फाई अलग है जो एक एलिमेंट का काम कर रहा है। कुछ खोपड़ी में घुसेड़ो बात को। मैंने बोला फाई बिलोंग्स टू ए, बोला बैठा हुआ है, ये बैठा हुआ phi belongs to A, yes yes. लेकिन अगर मैं बोलूं फाई सबसेट ऑफ ए, बोला जरा देखो सबसेट में क्या ये वाला फाई बैठा हुआ है जिसके ऊपर एक कर्ली ब्रेसेस लगा हुआ है, जिसके ऊपर एक कर्ली ब्रेसेस लगा हुआ है, yes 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 yes, बोलो हाँ। तो ये सारी बातें ठीक है, ठीक है, तो प्लीज कंफ्यूज मत होना। अच्छा क्वेश्चन था इसलिए बता दिया, ठीक है। एक क्वेश्चन दे रहा हूं, आप मुझे इसका आंसर बता दीजिएगा, आ, इस पे, ठीक है ना। Please pause the video, note it down. Example समझना बहुत जरूरी है। कभी भी फाइव हुई वाले क्वेश्चन आए आप उसको तुरंत चुपचाप एक्स या वाई पुट कर लिया करो, और उस एक्स वाई पुट करने के बाद खुद से आगे सोल्व कर दो, और बाद में जाके खुद से बाद में फाइव पुट कर दो, आंसर आ जाएगा। स्टार्टिंग में लेके चलोगे ना कंफ्यूजन आएगी, गलती करके आ जाओगे, ठीक है जी। चलो एक क्वेश्चन करो जल्दी से मेरे लिए, और इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताना जरूर, है ना, बताना पड़ेगा। हम्म, नहीं इतना सिंपल क्वेश्चन तो नहीं पूछूंगा। चलो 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 चलो, मिल गया मिल गया मुझे मिल गया। बोला एन यूनियन 700, यूनियन मतलब सब कुछ है वो, एन ए में 200, एन बी में 300, एन ए इंटरसेक्शन बी में हमारे पास है 100। तो आपको बताना है N A bar, uh, intersection B bar. Please you can use your previous notes, De Morgan's formula, De Morgan's law जो भी है, डिस्ट्रीब्यूशन जो लगाना लगाओ, but I want this one answer. Option भी दे देता हूँ, ऑप्शन है 200, 300, हो ए के बाद बी आता है, है ना।
चार सौ और NOTA. None of the above, उनमें से कोई नहीं। नोटा मतलब none of the above, none of the above मतलब ऊपर वालों में से कोई नहीं, है ना। तो आपको इसका आंसर बताना है 200, 300, 400 या नन ऑफ the above. आपको इसका आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। सो, आज की क्लास के लिए इतना। आपका सेट चैप्टर कंप्लीट हो चुका है, कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हो आप। सेट्स आपका कंप्लीट हो गया है, जितना भी चार पाँच लेक्चर में, पाँच लेक्चर में पढ़ा है हमने, सफिशिएंट, मतलब कि सब कुछ कवर करा दिया है। Just only thing is, uh, left, is that is what, practice, practice and practice. Okay, so please don't waste your, uh, crucial time. Uh, lockdown चल रहा है, कोरोना चल रहा है, काफ़ी क्रिटिकल कंडीशन चल रही है अपने, अपने फिलहाल अपने इंडिया में ही, कुछ क्या कह सकते हैं। तो प्लीज़ आप इस टाइम को यूटिलाइज करो, ठीक है, ताकि आपको आगे जाकर फ्रूटफुल रिजल्ट मिल सके। मेहनत पढ़ाई कभी बेकार नहीं जाती है, कभी बेकार नहीं जाएगी। अगर आप सोचते हो कि सर अभी पढ़ के क्या मिलेगा, बेटा बहुत कुछ मिलेगा। अगर आप अभी से इन चीज़ों को पढ़ के रख दोगे ना, तो आने वाले टाइम पर, आने वाले टाइम पर आपको काफ़ी कुछ अच्छा मिलने वाला है। जैसे कि, अ, अगर आपने अभी पढ़ लिया तो बाद में जब पढ़ोगे तो आपको जस्ट रिवाइज करना पड़ेगा, यूँ पन्ने पलटने हैं बस आपको। अगर आपने अभी नहीं पढ़ा तो बाद में यही 8 घंटे, 10 घंटे, 15 घंटे बाद में पढ़ना पड़ेगा और बाद में इतना टाइम नहीं रहेगा, ठीक है। तो this is all about sets and totally, uh, हमने सेट चैप्टर को ख़त्म कर दिया है, दी एंड। हम नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट क्लास से, ठीक है जी। मैं प्रैक्टिस के लिए जो क्वेश्चंस हैं, मॉड्यूल क्वेश्चन है, अ, मैं आपको पीडीएफ के फॉर्म में सेंड कर दूंगा, या फिर आप टेलीग्राम पर आ जाइएगा, INFERO CLASSES के, INFERO CLASSES जो टेलीग्राम पर ग्रुप बना हुआ है, वहाँ पर मैं पीडीएफ की फॉर्म में आपको प्रैक्टिस क्वेश्चन के लिए, अ, दे दूंगा, वहाँ से क्वेश्चन उठा सकते हो आप, ठीक है। सो आज की क्लास के लिए इतना ही। सो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए टेक केयर, अपना ख्याल रखिए, मस्त रहिए और तंदुरुस्त रहिए।